ओम शांति। संगम पर शिव बाबा आकर हमको पुजारी से पूज्य बनने की विधि भी बताते हैं, हमें इतना खुशनसीब बनाते हैं कि हम राजयोग सीख स्वर्ग के मालिक बन सकें। ऐसी ही बातें हमने Aaj ki Murli में सुनी, तो उन बातों को हम रिवाइज करेंगे। आज 8 जुलाई 2021 के महावाक्यों की विशेष बातें इस प्रकार हैं। ब्रदरहुड और फादरहुड के विषय में बाबा ने क्या बताया? वह हमारा बाप है, ऐसे नहीं कि हम सभी बाप हैं। गाया भी जाता है, सारी दुनिया ब्रदरहुड है। सन्यासियों अथवा विद्वानों के कहने अनुसार ईश्वर सर्वव्यापी कहने से जैसे कि फादरहुड हो जाता है। ब्रदर होने से बाप सिद्ध होता है, जिससे वर्षा मिलता है। फादरहुड है तो फिर वर्षे की बात ही नहीं है। हम सभी आत्माओं का बाप एक है, उसको कहा जाता है वर्ल्ड गॉड फादर। सभी ब्रदर्स हैं, आत्माएं हैं, सबका गॉड फादर एक ही है। आत्मा को बुद्धि में कौन सी बातें धारण करनी है? उस बाप की सभी प्रार्थना करते हैं। एक की ही बंदगी व पूजा होनी चाहिए, वह है सतोप्रधान पूजा। बाप ज्ञान देते हैं सदगति के लिए। सदगति कहा जाता है जीवन मुक्ति धाम को। हमारा घर शांति धाम है। तीन लोकों का ज्ञान। हमारा घर शांति धाम है, उसको मुक्ति धाम, निर्वाण धाम भी कहा जाता है। सबसे अच्छा नाम है शांति धाम। यहाँ तो ऑर्गन्स होने के कारण आत्मा टॉकी में रहती है, बोलना पड़ता है। सूक्ष्म वतन में है मूवी, इशारे से बात होती है, आवाज़ से नहीं। तीनों लोकों को तुम जान गए हो। मूल वतन, सूक्ष्म वतन, स्थूल वतन बुद्धि में बैठा है। ऐसी कौन सी बातें हैं जो केवल बाप ही आकर बुद्धि में बिठाते हैं और कोई नहीं जानते? मनुष्य सृष्टि के लिए ही गाया जाता है कि यह सृष्टि चक्र लगाती है। उसको कहा जाता है वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी। मनुष्य ही तो उसको जानेंगे ना। वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी सुनाते हैं। ऊंच ते ऊंच बाप ही जानते हैं वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी कैसे रिपीट होती है। इस चक्र को जानने से ही तुम चक्रवर्ती राजा बनते हो। लक्ष्मी नारायण के लिए गाते हैं, आप संपूर्ण निर्विकारी, अपने को संपूर्ण विकारी कहते हैं। सतयुग में है संपूर्ण निर्विकारी अथवा संपूर्ण पावन। कलयुग में है संपूर्ण विकारी, संपूर्ण पतित। यह भारत की ही बात है। पूज्य कौन और पुजारी कौन है?
जो पूज्य महाराजा महारानी थे वह द्वापर में वाम मार्ग में आकर पुजारी बन जाते हैं। आपे ही पूज्य आपे ही पुजारी हो जाते हैं। बाप कहते हैं मैं पुजारी नहीं बनता हूँ, देवताएं पूज्य होते हैं, मैं नहीं बनता हूँ। भारतवासी देवी देवताओं के मंदिर में जाकर उनकी पूजा करते हैं। लक्ष्मी नारायण जो पहले पूज्य बनते हैं फिर भक्ति मार्ग में शिव बाबा के पुजारी बनते हैं। जिस शिव बाबा ने महाराजा महारानी बनाया उनके फिर मंदिर बनाकर पूजा करते हैं। जब देवताएं विकारी बनते हैं तो क्या होता है? देवताएं विकारी फट से नहीं बनते, आहिस्ते आहिस्ते बनते हैं। निशानी भी देवताओं की वाम मार्ग में दिखाते हैं। जो पूज्य लक्ष्मी नारायण थे वही फिर पुजारी बन जाते हैं। पहले पहले शिव का मंदिर बनाते हैं। उस समय हीरों की कट कराए लिंग बनाते हैं पूजा के लिए। हम संगम युगी ब्राह्मण क्या समझते हैं? अभी तुम समझते हो हम पूज्य थे। संगम युग पर न पूज्य हैं न पुजारी हैं। श्रीमत पर पूज्य बन रहे हैं, औरों को भी बना रहे हैं। हम ब्राह्मणों की आत्मा पवित्र होती जाती है। पूरा पवित्र होंगे तो यह पुराना चोला छोड़ना पड़ेगा। अभी हम समझते हैं कि हम आत्मा हैं। ड्रामा में कौन सी बातें नूंद हैं? ये लड़ाई तो एक निमित्त है। सब मरेंगे तब तो वापस मुक्ति जीवन मुक्ति में जाएंगे। अनेक प्रकार की कलामिटीज़ होंगी। अब तो सबका मौत होना है। पिछाड़ी में ना हॉस्पिटल ना डॉक्टर्स रहेंगे, ना क्रियाक्रम करने वाले रहेंगे। सबके प्राण तन से निकलेंगे। मूसलधार बरसात पड़ेगी, मौत में देर नहीं लगेगी। बॉम्ब्स बनाते रहते हैं, बॉम्ब्स की इम्प्रूवमेंट करते रहते हैं। ये थी आज की मुरली की विशेष बातें। बाबा ने हमें ज्ञान दिया कि हम जो सारे दिन में कर्तव्य करते हैं वो तो हमें करना ही है, शरीर निर्वाह अर्थ, लेकिन ये सब करते हुए हमारा बुद्धि योग बाबा से लगा रहे ताकि हम याद के द्वारा वापस घर जा सकें और फिर नई दुनिया में आएं। और कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइए कि आज की मुरली में से कौन सी विशेष बात आपको पसंद आई जिसे आप धारण करेंगे। ओम शांति।